हाई गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल क्रियेटिविटी एंड किचन विद मी और आप देख रहे हैं मेरे गार्डन में लगी है थोड़ी सी पालक आज हुम यहीं मटर पालक बनाएंगे इसे काट कर फिर हमस्की सब्ची बनाएंगे जो मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं अनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन क्लिक करना ना भूले इससे आने वाली सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब यह देखें हमने पालक तो अच्छे से वोश कर लिया है अब इसे उबार कर पीस लेंगे और तो डमातर एक प्याज एक इंच अद्रक अटुक्रा कुछ कलियां लहसुन की दो हरी मिर्च और थोड़ा सा जीरा इसे भी हम अलग ग्राइंडर में डालकर पीस लेंगे हमारी कडाई गरम हो गई है अब इसमें हम टालेगे थोड़ा सा अ ऊतो हिर तेज भी हमारा गरम हो गए अब मिसमें डालेंगे पीस चून нे टमाटर प्याज अद्रक और यश्ण का पीस लेंगर आशला कर तो अब इसमें डाल देंगे हरी प्रेस मटार और इसको थोड़ी देर ढखकर पका देंगे यह दिखें बटक पक गई है अब हम इसमें मसाले याइट करेंगे तोड़ी सी हल्दी पाऊडर दो थोड़ा सा लाल मिल्च पाऊडर आप अड़बा खाना चाहे तो और भी मिल्च डाल सकते हूँ है है ठोड़ा być सद Town डालेंगे धुनिया पाऊडर सभी मसालों को अच्छे से उललेंगे एक मीनट में दोड़у और अब ऐड़ करेंगे इसमें हम पालक लेकी आपक नयाद करें यह आप पालक को भी हूँ अच्छी से मिला लेंगे कज ज़िए वर नीकजी इसमें धी तेसे आट नमचे मिला लेंग tense कि है एक कि मिलाने के लिए अच्छे से अब हम धब लिए इसे पकाएंगे आप हम इसमें डालेंगे थोड़ाने गरम मसाला किसा कि अब इस अव्चिछ कहाने के लिए एक्नू स्प्रियंटी है और जादा यमी और टेश्टी बनाने के लिए हम इतब становится करेंगे घर की फ्रेस मलाईज अब यह सब्ची एकदम रेड़ी है यह देखिया हमारी मतरफालक की सब्ची बनकर रेड़ी है हमें उपर से इसे मलाईज से गानेज किया है गाईज अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाईक और शेयर जरूर करें और मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक्यू